और लेट चेक इट आउट गाईस, वागद आपका इस्टोन टेक में, दोस्ताज हम कंपेर करेंगे Vivo T3 Ultra को Motorola की तरफ से जल्दी इंडियन मार्केट में लॉंच होने वाले एक धमागेदर इस्पेक्स वाले 5G स्मार्टफोन के साथ, जिसका नाम में Motorola Moto G75, और जलेंगे के इ यंदोनों, मोबालों के इस दिस्प्लेः के बारे में, जिसमें Motorola Moto G75 में आपको 6.7-8 इंचिस इंचिस के एमिलेट डिस्प्ले देखने को मिलेगी, मोटोरोला में आपको 387 ppi skin density देखने को मिलेगी, वहीं वीवो में आपको 453 ppi skin density देखने को मिलेगी, अगर बात करें वेट की तो मोटोरोला का वेट आपको 205 gram देखने को मिलेगा, वहीं वीवो का वेट आपको 192 gram दे अगर बात करें बिल्ड क्वालिटी की तो मोटोरूला में आपको फ्रेंट ग्लास और बैको फ्रेंट आपको प्लास्टिक देखने को मिलेगा वाई विवो में आपको फ्रेंट आपको प्लास्टिक देखने को मिलेगा अगर बात करें ऑपरेटिंग सिस्टम की तो दोने ही म बालो के राफिक्स की तो Motorola में आपको ADINO 710 वाई-वीव में आपको 8Hz 12GB के वेरेंट्स देखने को मिलेंगे, एगर बाद करे श्टोरेज टापकी तो दोने मॉबाल में आपको UFS 2.2 स्टोरेज टाप देखने को मिलेंगे, और अगर बात करें camera segment की तो दोने mobile में 50 और 8MP का dual camera setup आपको देखने को मिलेगा अगर बात करें selfie camera की तो Motorola में आपको 16MP का front camera देखने को मिलेगा Yvivo में आपको 50MP का front camera देखने को मिलेगा तो यहाँ पर selfie camera आपको Vivo का काफ़ी better देखने को मिलेगा अगर बात करें sound quality की तो दोने mobile में आपको stereo speakers देखने को मिलेंगे और दोने mobile में आपको 3.5 mm jack का feature भी देखने को नहीं मिलेगा अगर बात करें fingerprint sensor की तो Motorola में fingerprint sensor आपको side mounted देखने को मिलेगा वही वीवो में आपको fingerprint sensor under display देखने को मिलेगा और दोने मोबाल में आपको 2.0 टैप से USB पोर्ट भी देखने को मिल जाएगा अगर बात करें इंफ्रा रेड पोर्ट और NFC की तो Motorola में इंफ्रा रेड पोर्ट का फीचर आपको देखने को नहीं मिलेगा लेकिन आपको NFC का फीचर देखने को मिल जाएगा वाई वीवो में आपको इंफ्रा रेड पोर्ट और NFC दोनों के फीचर देखने को नहीं मिलेंगे अगर बात करें बैटरी सेग्मेंट की तो Motorola में आपको 5000 mh की LiPo बैटरी देखने को मिलेगी वाई वीवो में आपको 5500 mh की LiN बैटरी देखने को मिलेगी चार्जिंग की बात करें तो Motorola में आपको 30W की फास्ट चार्जिंग का फीचर देखने को मिलेगा वाई वीवो में आपको 80W की फास्ट चार्जिंग का फीचर देखने को मिलेगा यहाँ पर बैटरी सेग्मेंट आपको वीवो का काफी अच्छा देखने को मिलेगा अगर बात करें दोनों मुबाइलों के कलर्स की तो मोटो रोला में ग्रे ब्लू और ग्रीन कलर्स आपको देखने को मिलेंगे वाई वीवो में आपको ग्रे और ग्रीन कलर्स देखने को मिलेंगे इंडिया में मोटो रोला मोटो जी 75 का प्राइस 32,990 होगा वाई वीवर T3 Ultra का प्रैस 31,999 होगा तो दोस्तों यही था इंदनों मुबाइलों का complete comparison ओवराल देखा है तो दोस्तों दोनें मुबाइल में काफी अच्छे features आपको देखने को मिलेंगे लेकिन performance और battery segment आपको वीवर T3 Ultra का काफी better देखने को मिलेगा तो इस comparison का killer winner होगा वीवर T3 Ultra अगर आपको वीडियो अच्छा लगाओ तो वीडियो को लैक्शेट ज़रूर करना और चैनल को subscribe करके bell notification को भी on कर लेना और comment करके बताने के आपको वीडियो कैसा लगा तब तक लिए इतना ही मिलते अगले वीडियो में